वेरी गुड मॉर्निंग, मेरा नाम है राजकुमार यादव और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारी नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी साइंस, जिसका आज हम चैप्टर फोर पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, इसके हम ऑलरेडी तीन चैप्टर पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आप इनके प्रीवियस वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइएगा, तो वहाँ पे आपको पुराने वीडियो मिल जाएंगे। ठीक है, तो चलिए हमारा जो क्लास नाइन्थ है इसका हम चैप्टर फोर स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है structure of atoms. अब structure of atoms में हम पढ़ने जा रहे हैं कि परमाणु की संरचना कैसी होती है, परमाणु में क्या-क्या प्रेजेंट रहता है। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं हमारे। चलिए टॉपिक देख लेते हैं। तो आप टॉपिक में देख सकते हैं कि जो हमारा सबसे पहले टॉपिक है वो है हमारा atoms. atoms में पढ़ने जा रहे हैं। इसके अतिरिक्त हम पढ़ने जा रहे हैं fundamental particles of atoms. Atoms में कौन-कौन से कण प्रेजेंट रहते हैं। हम पढ़ेंगे थॉमसन का एटॉमिक मॉडल, जो थॉमसन के द्वारा जो एटॉमिक मॉडल दिया गया उसमें क्या-क्या वर्गीकृत किया गया उसके बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। और हम पढ़ने जा रहे हैं रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल, जो रदरफोर्ड के द्वारा जो एटॉमिक मॉडल दिया गया था उसमें क्या-क्या प्रेजेंट रहता है। हम पढ़ेंगे बोहर्स एटॉमिक मॉडल, जो बोहर का एटॉमिक मॉडल था उसमें क्या-क्या बातें दी गई हैं। ठीक है, हम पढ़ेंगे बैलेंसी कि बैलेंसी क्या कहलाती है और किस तरीके से हम जो एलिमेंट रहते हैं उन्हें हम बैलेंस कर सकते हैं। ठीक है, इसका जो हमारा सेवन टॉपिक रहेगा वो हम पढ़ेंगे एटॉमिक नंबर के एटॉमिक नंबर क्या कहलाता है। इसके अतिरिक्त आठवें टॉपिक पे हम पढ़ने जा रहे हैं कि आपके atomic mass क्या कहलाते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ हम पढ़ेंगे आइसोटॉप्स, आइसोबार्स एंड आइसोटोन्स पढ़ेंगे। ठीक है, अब हिंदी में देख सकते हैं, जैसे हमारे यहाँ पे टॉपिक आपको दिख रहे होंगे हिंदी में। ठीक है, सिमिलरली आपके टॉपिक हिंदी में भी रहेंगे। ठीक है, याद रखना हम दोनों भाषाओं को कवर कर रहे हैं, हिंदी और उसके साथ साथ हम लोग इंग्लिश भी कवर करने जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है उसका नाम है atoms. हम पढ़ने जा पढ़ेंगे कि atoms क्या कहलाता है। तो जैसे कि आपको मालूम होगा कि जो पदार्थ का जो सबसे छोटा कण रहता है उसे हम atoms कहते हैं। ठीक है, मतलब एक प्रकार से जो atoms है वो इसका बेस माना जाता है, किसका, पदार्थ का। ठीक है, क्योंकि कोई भी पदार्थ रहता है वो बिना atoms के बन ही नहीं सकता। ठीक है, तो आप डेफिनेशन देख सकते हैं, किसी भी पदार्थ का आधार परमाणु होता है। ठीक है, तो कोई भी अगर आप परमाणु रहेंगे तो उसका जो आधार रहेगा वो क्या होगा, आपका परमाणु होगा। कोई भी आप एलिमेंट बना रहे हैं या फिर कोई भी पदार्थ बना रहे हैं तो उसकी जो सबसे छोटी इकाई रहेगी वो आपका परमाणु ही होगा, ठीक है। उसके बाद जो परमाणु आपस में मिलेंगे तो वो निर्माण करेंगे अणु का, और जब बहुत सारे अणु आपस में मिलेंगे तो सीधी सी बात वो एक पदार्थ का निर्माण करेंगे, ठीक है। जैसे कि आपको फिगर में दिख रहा होगा, यहाँ पे क्या है कि फिगर में सब तीनों जो इसके जो मुख्य एलिमेंट है, जो आपका न्यूक्लियस रहता है इसमें दो चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, एक न्यूक्लियस neutrons होता है और दूसरा होता है Protons, ठीक है। जैसे कि आपको मालूम है कि जो आपका Atoms रहता है इसमें दो मुख्य चीज़ें रहती हैं, एक क्या होता है आपका न्यूक्लियस होता है और दूसरा इसके जो electron रहते हैं इसके चारों तरफ क्या लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं, ठीक है। अब जो न्यूक्लियस रहता है वो भी आपके दो इसके अंदर और पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है। कौन कौन से पार्टिकल्स होते हैं तो आप देख सकते हैं Protons है और दूसरा है आपका न्यूक्लियर। पॉइंट में आप देख सकते हैं two or more atoms together form a molecule. जब दो या दो से अधिक Atoms आपस में मिलते हैं तो वो मॉलिक्यूल का निर्माण करते हैं, और जब बहुत सारे मॉलिक्यूलर आपस में मिलते हैं तो वो आपके पदार्थ या मैटर का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो सीधी सी बात है कि जो आपका पदार्थ रहता है वो आपके एटम से मिलकर बना हुआ रहता है, ठीक है। मतलब इसकी जो सबसे छोटी इकाई रहती है उसे हम Atoms कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। परमाणु के मौलिक कण, ठीक है। जो आपका परमाणु रहता है उसके अंदर कौन कौन से कण प्रेजेंट रहते हैं उसके बारे में जो फर्स्ट टॉपिक रहेगा वो हमारा proton रहेगा। तो देखते हैं proton क्या कहलाता है। सबसे पहले देखिए कि जो proton है, ये जो proton है वो किसके द्वारा डिस्कवर किया गया था, ये किया गया था आपके रदरफोर्ड के द्वारा, ठीक है। एक चीज़ याद रखिएगा कि जो proton रहता है वो रदरफोर्ड के द्वारा खोजा गया था। इसके अतिरिक्त जो रदरफोर्ड थे उन्होंने इसका नाम ग्रीक वर्ड से लिया है, किससे लिया, ग्रीक वर्ड, जो ग्रीक शब्द रहता है उससे इसका नाम इन्होंने proton रखा, ठीक है। अब जो proton रहता है ये कहाँ प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस के इनर साइड होता है, ठीक है। आपको इतना याद रखना है कि जो proton रहता है वो न्यूक्लियस के इनर साइड में रहता है, ठीक है। अब उसके अतिरिक्त आप देख सकते हैं कि जो proton रहता है इसमें पॉजिटिव चार्ज रहती है, मतलब जो electron सॉरी Protons रहता है वो आपका क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है। इसका चार्ज आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है। अब इसके अतिरिक्त इसका जो गली रिप्रेजेंट करना चाहें तो इसे हम पी के द्वारा रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। अब the nucleus found in the nucleus, जो न्यूक्लियस रहता है इसमें आपका न्यूक्लियस रहता है, इसमें मतलब हर एक Atoms रहेगा उसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट रहेगा और न्यूक्लियस के अंदर आपका proton और neutron प्रेजेंट रहेगा, ठीक है। अब जो ये जो आपका Protons हुआ या जो neutrons हुआ, ये दोनों मिलकर ही किसका निर्माण करते हैं, न्यूक्लियस का निर्माण करते हैं, ठीक है। आई बस क्लियर हो गया होगा। इसके अतिरिक्त जो आपका electrons रहता है वो इस न्यूक्लियस के चारों तरफ चक्कर लगाता है, ठीक है। एक वृत्ताकार मार्ग रहेगा उस पर ही चक्कर लगाता है, ठीक है, सर्कुलर पाथ पर, है ना। अब टेन पॉइंट देख सकते हैं, it does not contain neutrons with protons, ठीक है। इसमें क्या होता है, देख रहे हैं hydrogen is also called hydrogen, it is the lightest lightest element present in the universe in the greatest amount, ठीक है। तो जो आपका एक अच्छी बात आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो जो आपका एच टू रहता है ज़्यादा लाइटेस्ट होता है, लाइटेस्ट मतलब काफ़ी हल्का होता है, ठीक है। आई बस यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे आप हिंदी में देख सकते हैं कि इसकी खोजकर्ता रदरफोर्ड थे एंड रदरफोर्ड द्वारा इसे proton नाम दिया गया है। इन्होंने ग्रीक भाषा के शब्द प्रोटोस से यह शब्द लिया था। ये नाभिक की भीतर की तरफ पाए जाते हैं। ये परमाणु के मौलिक कण होते हैं और इन्हें इन्हें प्राणु के नाम से जानते हैं। प्राणु इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये जो कण रहते हैं ये परमाणु के क्या होती है, आत्मा होती है एक प्रकार से, ठीक है। अब proton विद्युत की धनात्मक होते हैं। ये सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं और आप आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। आई विश सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी और हम अपना जो नेक्स्ट टॉपिक उसकी तरफ, ठीक है। जैसे कि आपका ये क्या है, आपका ये है आपका atoms, ठीक है। तो जो आपका electron रहता है वो atoms के चारों तरफ क्या लगाता है, चक्कर लगाता है, ठीक है। इसे हम माइनस चार्ज से रिप्रेजेंट करते हैं और यहाँ पे आपका न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है आपके, ठीक है, जिसमें आपके neutrons होते हैं और दूसरी चीज़ इसमें proton प्रेजेंट होती हैं। आई बस यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर होती जा रही होंगी, ठीक है। तो चलिए इसको हम थोड़ा डीपली देख लेते हैं कि इस, इस electron में और क्या चीज़ें आने वाली हैं, ठीक है। चलिए तो देखते हैं एक बार। तो आप देख सकते हैं कि electrons द इन्वेंशन, मतलब इसका जो आविष्कार किया था वो किसने किए थे, आपके जे जे थॉम्सन ने किया था, ठीक है। ये जो पार्टिकल रहता है इसका नाम दिया गया था जॉर्ज जॉनसन स्टोनी के नाम से, ठीक है। तो जो जॉर्ज जॉन स्टोन स्टोनी है उसके नाम पे इसका नाम electron पड़ा गया, ठीक है। अब these particle located on the outer surface. अब जी आपका एक चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आपका जो electrons रहता है ये आउटर सरफेस में प्रेजेंट होता है। जैसे कि पिछली अपन कुछ समय पहले यहाँ बताया था कि जो आपका proton रहता है वो इनर सरफेस में रहता है, जबकि जो आपका electrons रहता है वो आपकी आउटर सरफेस में रहता है, ठीक है। अब इस पे जो चार्ज रहता है, इसका जो चार्ज होता है वो क्या होता है आपका नेगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। अब इसका जो आप चार्ज देख सकते हैं यहाँ पे ये लिखा है तो आप पढ़ सकते हैं। अब उसके अतिरिक्त यहाँ पे लिखा है the atoms is created only when ये protons and neutrons combine with the electrons, ठीक है। तो जो आपका atoms रहता है ये कब बनेगा, जब आपके neutrons हुए, protons हुए और electrons रहते हैं वो सब आपस में मिल जाएंगे तो आपका atoms का निर्माण कर जाएंगे, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं, आगे बढ़ते हैं। आप हिंदी में भी देख सकते हैं। तो यहाँ लिखा है कि यहाँ हिंदी में आप कुछ पॉइंट थोड़ा समझना चाहें तो इन कणों के खोजकर्ता कौन थे, सर जे जे थॉम्सन थे और इसका नाम क्या था, जो जॉर्ज जॉन स्टोन थे उसके नाम पर इनका नाम पड़ा electron, ठीक है। ये कण परमाणु के नाभिक की बाहरी सतह पर होते हैं। अब वाले देख सकते हैं इस पर विद्युत का ऋणात्मक आवेश होता है, ठीक है। इसका जो आवेश वो दिया गया है और इसके अतिरिक्त इसका जो भार दिया गया है वो भी आपको यहाँ पे दिया गया, ठीक है। सांकेतिक भाषा में ऐसे हम ई के द्वारा शो करते हैं। इसके अतिरिक्त जो चुंबकीय प्रभारी क्षेत्र में electron का विशेष महत्व होता है, ठीक है। अब proton व neutron, जब proton neutron का मेल होता है electron के साथ तो वो किसका निर्माण करते हैं, परमाणु का निर्माण करते हैं। आई बस यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी।
चलिए आगे वाली स्लाइड पर चलते हैं और वहाँ भी देख लेते हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक, इसका जो थर्ड पार्टिकल्स है वो है आपका neutrons. Neutrons में क्या पढ़ने जा रहे हैं देखते हैं। तो आप देख सकते हैं कि neutrons were discovered by scientist James Chadwick. जो जेम्स चैडविक है उनके द्वारा जो आपका neutron है उसकी खोज की गई थी, ठीक है। It is a found in the nucleus. अब ये जो आपका जो न्यू-, neutrons रहता है ये आपका क्या है, जो आपका न्यूक्लियस रहता है उसमें प्रेजेंट रहता है, ठीक है। इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता, ना ही ये प्लस होता है ना ही माइनस होता है। इसे हम, इसे हम एन के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, या फिर एन जीरो के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं, ना ही प्लस चार्ज ना ही माइनस चार्ज, ठीक है। अब their mass is a slightly more than the mass of the protons. इसका जो मास रहता है वो proton से ज़्यादा होता है, क्योंकि ये slightly larger than the proton in size, क्योंकि ये जो आपका protons रहता है ये proton से साइज में बड़ा होता है, ठीक है। This is a symbolically represent by, इसे हम स्मॉल एन द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब इसके अतिरिक्त only the atoms of hydrogen lacks neutrons, neutrons and protons are found in the atoms of all other types of element, ठीक है। सिर्फ एच टू को छोड़कर बाकी सब एलिमेंट में जो आपका neutrons रहता है वो प्रेजेंट रहता है। आई बस यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर होती जा रही होंगी, ठीक है। तो चलिए एक बार थोड़ा हिंदी में देख लेते हैं तो और अच्छे से क्लियर होता जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसकी जो वैज्ञानिक थे जेम्स चैडविक द्वारा इसकी खोज की गई थी, ठीक है। जेम्स चैडविक ने इसकी खोज की थी। यह परमाणु के केंद्र में नाभिक में उपस्थित होता है, ठीक है। इस पर विद्युत का कोई भी आवेश नहीं होता है, ना ही ये ऋणात्मक होता है ना ही धनात्मक होता है, ये एक उदासीन रहता है, ठीक है। इनका द्रव्यमान proton के द्रव्यमान से थोड़ा अधिक होता है, जैसा कि हम बता चुके हैं इसकी जो साइज रहती है वो ज़्यादा रहती है। साइज ज़्यादा हुई तो सीधी सी बात है उसका मास भी ज़्यादा होगा, ठीक है। इसे अगर हम सांकेतिक भाषा में अगर बोलना चाहें तो इसे हम स्मॉल एन के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो जो आपका, अ, neutrons रहता है वो केवल आपके हाइड्रोजन में प्रेजेंट नहीं होता है, इसके अतिरिक्त जो बाकी एलिमेंट है तो उसमें आपका हाइड्रोजन प्रेजेंट रहता है, ठीक है। आई बस सारी चीज़ें यहाँ से क्लियर हो गई होंगी। चलिए हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो देखते हैं। अब हम पढ़ने जा रहे हैं हमारे एटॉमिक मॉडल, कौन-कौन से एटॉमिक मॉडल हैं जिसके बेस पे atoms को हम फिल करते हैं सेल्स में, ठीक है। फर्स्ट हमारा जो एटॉमिक मॉडल है वो आपका थॉम्सन का एटॉमिक मॉडल। हम थॉम्सन का एटॉमिक मॉडल में क्या पढ़ने जा रहे हैं तो आप देख सकते हैं this model was proposed by J J Thomson. सीधी सी बात है कि जो आपका एटॉमिक, थॉम्सन का एटॉमिक मॉडल है तो वो जे जे थॉम्सन के द्वारा 1904 में प्रेजेंट किया गया था, ठीक है। Shortly after the discovery of electron, जब इन्होंने electron की डिस्कवरी कर ली थी, मतलब उसकी खोज कर ली थी, देन उन्होंने अपना एक एटॉमिक मॉडल दिया था that the nucleus of atoms had not be discovered by then, ठीक है। क्योंकि जो खोज कर रहे थे तो उस समय पे क्या था कि, ए, कि जो न्यूक्लियस रहता उसकी खोज नहीं हुई थी, ठीक है। तो अब यहाँ पे हिंदी में देख सकते हैं कि यह मॉडल जे जे थॉम्सन सबसे पहले ये देख सकते हैं आप कि ये जो मॉडल है वो जे जे थॉम्सन द्वारा दिया गया था, ठीक है। Electron की खोज के तुरंत बाद 1904 में दिया गया था, ठीक है। अब एक ध्यान देने की वाली एक बात है कि नाभिक की उस समय पर खोज नहीं हुई थी जब इन्होंने इलेक्ट्रॉनों की खोज कर ली थी, मतलब जब इन्होंने electron खोज लिया था उस समय पर आपका नाभिक नहीं खोजा गया था, ठीक है। इसलिए थॉम्सन का परमाणु मॉडल तब तक की उपलब्ध जानकारी के आधार पर दिया गया था, ठीक है। बस सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो माइनस चार्ज वाला है यहाँ देख सकते हैं, इसे हम इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं, और जो spherical cloud of positive charge, ठीक है, जो आपको प्लस दिख रहे हैं ये सारे जो कण है ये पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। अब इस यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर होती जा रही होंगी, ठीक है। तो चलिए हमारा नेक्स्ट टॉपिक देख सकते हैं। चलिए अब देखिए यहाँ पे key point of Thomson atomic model, मतलब थॉम्सन के जो परमाणु मॉडल के मुख्य बिंदु किस तरीके से उन्होंने अपना जो मॉडल है वो परफॉर्म किया था, उसकी कुछ बिंदु हम यहाँ पे देखने जा रहे हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि, कि in atoms is a positive charge. सबसे पहले इन्होंने बताया कि जो atoms है वो एक पॉजिटिव चार्ज रहता है, स्फीयर शेप में होता है, जिसमें electron एग्जिट करते हैं सच अभी एक जो इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं वो एक नियत मार्ग में घूमते रहते हैं, ठीक है, जो कि आपका मार्ग क्या होता है, वृत्ताकार होता है। इसके अतिरिक्त यहाँ पे क्या होता है कि जीरो, जीरो होता है। जीरो कैसे हो जाएगा, जब प्लस माइनस आपस में टकराएंगे तो वो न्यूट्रल हो जाएंगे। मतलब इन्होंने बताया कि जो आपका जो atoms रहता है वो न्यूट्रल होता है। न्यूट्रल क्यों होता है कि जितनी संख्या में आपके इलेक्ट्रॉन्स होते हैं सेम संख्या में आपके protons होते हैं, ठीक है। जब सेम संख्या में आपके positive ion and negative ion आपस में टकराएंगे तो सारा जो आपका atoms रहेगा वो आपका कैसा हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका न्यूट्रल हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ देख सकते हैं थॉम्सन के परमाणु मॉडल का मुख्य बिंदु क्या है कि परमाणु एक धनावेश गोला होता है जिसमें electron इस प्रकार विद्यमान रहते हैं कि उसका संपूर्ण आवेश क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है, अर्थात परमाणु कैसा है, उदासीन है। इस चित्र में जैसा कि आप देख सकते हैं पिछले चित्र में दिखाया गया था, ठीक है। अब इसलिए परमाणु पर कुल, कुल जो आवेश रहता है वो शून्य माना जाता है। हम परमाणु की बात कर रहे हैं, अगर आप proton की बात करें तो उसका आवेश प्लस में रहेगा और अगर आप electron की बात करें तो उसका आवेश ऋण में होगा, ठीक है। लेकिन अगर आप ओवरऑल अगर आप अगर आप atoms की बात करेंगे तो उसका जो चार्ज रहेगा वो हमेशा शून्य रहेगा, क्योंकि जितनी संख्या में उसके पास proton रहते हैं सेम संख्या में उसके पास electron भी रिप्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। आई सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। आगे चलते हैं। चलिए अब हम पढ़ने जा रहे हैं रदरफोर्ड का एटॉमिक मॉडल। अब हम पढ़ेंगे कि रदरफोर्ड का एटॉमिक मॉडल किस तरीके का था। तो चलिए देखते हैं। जन्म 30 अगस्त 1871 में न्यूजीलैंड में हुआ था। इनका जो पूरा नाम था, इनका पूरा नाम था अर्नेस्ट रदरफोर्ड था, ठीक है। इनका क्या था कि जो साइंस में बहुत ज़्यादा लगाव था, इस कारण से क्या था कि ये बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट, बहुत सारी विधियां और बहुत सारे एक्सप्लेनेशन करते थे और बहुत सारे फैक्ट बताते थे कि किस तरीके से हम अलग-अलग विधियों के द्वारा हम साइंस में एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। He come to be known as the father of nuclear physics. हम इन्हें न्यूक्लियर फिजिक्स का फादर कहते हैं, ठीक है।
तो ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी, आप हिंदी में देख सकते हैं कि रदरफोर्ड को न्यूजीलैंड में हुआ था। इनका पूरा नाम अर्नेस्ट रदरफोर्ड था और इन्हें विज्ञान में बहुत ज़्यादा रुचि थी, इतनी रुचि थी कि ये मतलब हर समय विज्ञान के बारे में ही सोचते रहते थे, ठीक है। और बहुत सारे जो एक्सपेरिमेंट थे इन्होंने परफॉर्म किए और उसके बेस पर ही इन्होंने किसकी proton की खोज कर ली थी, ठीक है। आई बस यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर होती जा रही होंगी। आप डायग्राम भी देख सकते हैं, तो डायग्राम में कुछ चीज़ें आप देख सकते हैं, तो हम इसको शो करके दिखा देते हैं आपको। जैसे कि क्या है कि यहाँ पे इन्होंने क्या किया, एक स्वर्ण पन्नी ली और स्वर्ण पन्नी के ऊपर कुछ कण विसर्जित किए। जैसे ही इन्होंने कण डाले तो कुछ कण थे क्या थे, बिल्कुल सीधे जा रहे थे, कुछ कण ऐसे सीधे जा रहे थे, ठीक है। आप देख सकते हैं इस तरीके से एक कण को सीधे जा रहे थे, ठीक है। उनमें से कुछ ऐसे कण थे जो अपने मार्ग से जाके भटक रहे थे, मतलब वो उनका जो मार्ग था वो चेंज होता जा रहा था, ठीक है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं और एक कण ये देख सकते हैं, ये जो कण दिख रहा है ये क्या कर रहा है, अपने मार्ग से भटक जा रहे हैं। मतलब भटकने से मतलब क्या है कि ये पीछे की तरफ मुड़ रहे हैं। देखो आप देख सकते हैं कि पीछे की तरफ मुड़ रहे हैं, लेकिन इनमें से कुछ एक कण ऐसा भी था जो कि क्या कर रहा था कि यहाँ से टकरा कर उसी मार्ग से वापस लौट रहा था, मतलब इस मार्ग में गया, इसी मार्ग से ये वापस लौट गया। अब इस यहाँ से क्लियर हो गया होगा। ये गोल्ड पन्नी ली, उसके ऊपर 100 नैनोमीटर की जो छोटे छोटे पार्टिकल्स थी अल्फा कणों की, उनकी बौछार की, ठीक है। अब फोटोग्राफिक प्लेट्स पे की, किस पे, फोटोग्राफिक प्लेट्स पे की। तो अब उन्होंने देखा कि इनमें से कुछ कण हैं वो क्या कर रहे थे कि सीधे जा रहे थे, कुछ कण अपने मार्ग से भटक रहे थे। कण ऐसा भी था वो जिस मार्ग से जा रहा था वो उसी मार्ग से वापस लौट रहा था, ठीक है। तो इसके कुछ निष्कर्ष निकाले गए इन्हों के द्वारा, तो देखते हैं उनके निष्कर्ष क्या क्या थे। तो आप देख सकते हैं उनके निष्कर्ष, पहला निष्कर्ष इन्होंने बताया कि जो आपका पहला निष्कर्ष आप देख सकते हैं, जैसे उन्होंने पहला निष्कर्ष बताया कि अधिकांश अल्फा कण सोने की पन्नी से बिना विक्षेपित हुए निकले, ठीक है। तो इन, इनका जो प्रयोग उसमें देख सकते हैं कि जो कुछ कण थे वो सीधे निकल गए, ठीक है। अब इनमें से कुछ ऐसे कण थे जो आंशिक रूप से कम कोण से विक्षेपित हो रहे थे, मतलब कुछ विक्षेपित हो रहे थे और बहुत कम, लगभग 2000 में से 20,000 में से एक कण ऐसा भी था जो क्या हो रहा था कि वापस उसी मार्ग में लौट रहा था, ठीक है। अब इससे यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो रदरफोर्ड। रदरफोर्ड की अब कुछ निष्कर्ष देख लेते हैं कि रदरफोर्ड ने इससे क्या निष्कर्ष निकाले। सबसे पहले रदरफोर्ड ने एक निष्कर्ष निकाला कि most of the atoms is empty और होलो। तो उन्होंने बताया कि ज़्यादातर जो हिस्सा है परमाणु का वो कैसा है, खोखला है, ठीक है। A few alpha particles defeated due to the repulsion forces, this shows that the positive charge part of the atoms is found. तो ए, मतलब क्या हुआ कि जैसे कुछ atoms इस परमाणु से गुजर रहे थे तो वो अपने मार्ग से भटक रहे थे, तो उन्होंने उन्होंने ये पाया कि इसका जो Atom से इसके अंदर क्या प्रेजेंट है आपकी, इसके अंदर आपके पॉजिटिव चार्ज हैं। जब जब ये इनकी जो किरणें थी वो उससे टकरा रही थी और अपने मार्ग से भटक जा रही थी, ठीक है। थर्ड पॉइंट में उन्होंने बताया कि Rutherford calculate that the volume of nucleus, जो वॉल्यूम ऑफ न्यूक्लियस का इज अ नेग्लिजिबल, मतलब वो काफ़ी कम था। Total volume of the atoms this this radius लगभग 10 से 10 के मध्य में थी, ठीक है। अब the positive charge and the mass of the atoms is concentrated in a very small region, ठीक है। और जो मास था वो काफ़ी कम रीजन में था। Rutherford call it to a nucleus, तो इसे हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियस। मतलब जो एक बहुत ज़्यादा जो सॉलिड पार्ट्स था वो atoms के मध्य में प्रेजेंट था, जिसे हम न्यूक्लियस कहते हैं, ठीक है। आई वैसे यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर हो गई, आप एक हिंदी में देख सकते हैं तो उसमें और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। परमाणु का अधिकांश भाग कैसा है, रिक्त या खोखला है, कुछ ही कण प्रतिकर्षण बल के कारण प्रक्षेपित हो रहे थे, है ना। इससे यह पता चल रहा था कि परमाणु के मध्य में क्या है, एक धनावेशित भाग भी है, ठीक है। परमाणु की गणना करके दिखाया गया कि नाभिक का आयतन परमाणु के जो कुल आयतन की तुलना में क्या है, नगण्य है, ठीक है। मतलब इन्होंने बताया कि जो नाभिक का आयतन है वो परमा कुल परमाणु के नगण्य के बराबर, मतलब ना के बराबर है, ठीक है। अब परमाणु का धनावेश व द्रव्यमान एक अति अल्प क्षेत्र में केंद्रित केंद्रित होता है, ठीक है। रदरफोर्ड ने इसे नाभिक कहा। Electron और नाभिक आपस में आकर्षण के लिए वैद्युत बलों द्वारा बंधे रहते हैं, ठीक है। तो एक विद्युत बल, एक स्थिर वैद्युत बल रहता है जिसके कारण जो आपके electrons होते हैं और electrons होते हैं वो नाभिक के साथ जुड़े हुए रहते हैं। आई वैसे यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर होती जा रही होंगी, ठीक है। चलिए हमारा बोर का परमाणु मॉडल, तो बोहर ने एक मॉडल दिया जिसे हम बोहर का परमाणु मॉडल देते हैं। इसके कुछ पॉइंट आप देख सकते हैं कि atoms revolves around the navigator and it is a circle certain energy, ठीक है। तो क्या होता है कि जो आपका electrons रहता है वो जिस कक्षा में घूमता है उस कक्षा की एक पर्टिकुलर एनर्जी होती है। दूसरा यहाँ पे बताया गया है कि व्हेन आ न्यूक्लियस रिवॉल्व, जब इलेक्ट सॉरी जब electrons रिवॉल्व करते हैं, घूमते हैं न्यूक्लियस के चारों ओर एक निश्चित दिशा में, तो वो क्या करते हैं, अपनी एनर्जी को लॉस नहीं करते हैं, ठीक है। उनकी एनर्जी लगातार बनी हुई रहती है। These places are called energy level और एनर्जी सेल। इस प्रकार के जो प्लेस रहते हैं उन्हें हम एनर्जी लेवल कहते हैं, ठीक है। आप हिंदी में भी देख सकते हैं। परमाणु में electron नाभिक के चारों ओर कुछ निश्चित ऊर्जा वाले वृत्ताकार कक्षा में घूमते हैं। जब electron किसी निश्चित कक्षा में रहकर नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते हैं तो उनकी ऊर्जा का ह्रास नहीं होता, मतलब उनकी ऊर्जा हमेशा नियत बनी रहती है, ठीक है। इन कक्षाओं को ऊर्जा स्तर या ऊर्जा सेल कहते हैं। डायग्राम में आप देख सकते हैं, यहाँ पे कक्षाएं देख सकते हैं। कक्षा यहाँ पे ये नाभिक दिख रहा है, ये कक्षा इसकी एल है, फिर एम देन आपकी एन है, ठीक है। जैसे कि के कक्षा है तो इसमें एन का मान वन होगा, एल के लिए टू होगा, एम के लिए थ्री होगा और अंत में जो आपका एन दिख रहा है इसके लिए इसका मान फोर होगा, ठीक है। आई बस क्लियर हो गया होगा।
चलिए वैलेंसी को अपन इस तरीके से समझ सकते हैं कि जैसे किसी को हम पैसे दे रहे हैं तो हमारे ऊपर क्या हो जाता है, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। अगर हम उससे कुछ पैसे ले रहे हैं तो हमारे ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। इस बेस पे हम वैलेंसी को प्रेजेंट कर सकते हैं। तो आप हिंदी में देख सकते हैं, हिंदी में देख सकते हैं कि संयोजकता एक संख्या जो यह प्रदर्शित करती है कि जब कोई परमाणु कितने electron प्राप्त कर रहा हो या वह खो रहा हो, ठीक है, जब वह अपने ही तत्व के परमाणु से या किसी अन्य तत्व के साथ क्या बनेगा, बंधन बनाएगा, ठीक है, बंध के द्वारा आपस में जुड़ेगा या बंधन बनाएगा तो या तो वो इलेक्ट्रॉन्स को लेगा या फिर देने के लिए काम करेगा, ठीक है। यहाँ पे हम कुछ वैलेंसी देख लेते हैं, जैसे कि जीरो वैलेंसी किसकी होती है, तो वो helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन की होती है। वैलेंसी किसकी होती है, तो hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, silver. इसके अतिरिक्त कॉपर वैलेंसी दो किस होती है, तीन वाले भी देख सकते हैं आप, एल्यूमिनियम हुआ, ऑरम हुआ, फेरिक हुआ, कोबाल्ट हुआ, निकल हुआ, क्रोमियम हुआ, मैग्नीज हुआ, की होती है तीन। इसके अतिरिक्त चार वाले देख सकते हैं आप, कैल्शियम हुआ, सिलिकॉन हुआ, जर्मेनियम हुआ, टिन हुआ, लेड हुआ, सल्फर हुआ, ठीक है, इनकी चार होती है। पांच वाले देख सकते हैं आप, बिस्मथ है, एंटीमनी है और आर्सेनिक है, इनकी कितनी होती है आपकी, पांच होती है, ठीक है। इसके अतिरिक्त phosphorus, nitrogen, iodine, bromine and chlorine, ठीक है। सिक्स वाले भी आप देख सकते हैं, जैसे कि टेलियम हुआ, एस हुआ, एस, मैग्नीज हुआ, क्रोमियम हुआ, बैलेंस इन, और जो सात वाला बैलेंसी वाला रहता है वो मैग्नीज होता है, क्लोरियम होता है एंड ब्रोमीन और आयोडीन वाला होता है। अब इनकी बैलेंसी क्लियर हो गई होगी कि सीधी सी बात है कि कोई भी atoms कितने, कितने इलेक्ट्रॉन्स ले रहा है या फिर कितने इलेक्ट्रॉन्स दे रहा है, उसे हम उस एलिमेंट्स की बैलेंसी कहते हैं, ठीक है, है ना, समझ में आ रहा होगा आई थिंक। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हम बात करने जा रहे हैं atoms नंबर या परमाणु क्रमांक क्या कहलाता है। तो अगर हम केमिस्ट्री एंड फिजिक्स में बात करें, ऑल एलिमेंट, अगर हम इसमें बात करें तो जो ऑल एलिमेंट, जो हर एक एलिमेंट रहता है उसका डिफरेंट एटॉमिक नंबर होता है, that separate one element from other, जो कि एक एलिमेंट से दूसरे को क्या करता है, अलग करता है, ठीक है। अगर सबके एलिमेंट अगर सेम हो जाएंगे तो वो क्या करेंगे, आपस में उनके गुण भी सेम होने लगेंगे, ठीक है। तो हर एक एटम से रहता है उनके अलग अलग गुण रहते हैं, और जब उनके एलिमेंट के अलग अलग प्रॉपर्टीज होंगी तो उनके परमाणु क्रमांक भी डिफरेंट डिफरेंट होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो एटम्स नंबर रहता है इसे हम जेड सिंबल के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। यहाँ पे कुछ आप जैसे कि ये टेबल दी गई है आपकी, तो टेबल में आपके बहुत सारे जो atoms हैं उनकी जो परमाणु क्रमांक है वो भी आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। जैसे कि हम बात करें हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन का जो परमाणु क्रमांक रहता है वो कितना होता है, वन होता है। अगर आप हम बात करते हैं हीलियम का, तो हीलियम का होता है टू। इसी तरीके से जो अन्य एलिमेंट है उनके भी एटॉमिक नंबर रहते हैं, ठीक है। हर एक जो एटॉमिक नंबर रहता है वो एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टीज को शो करता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये बस आई थिंक क्लियर हो गई होगी।
चलिए अब हम बात करने जा रहे हैं एटॉमिक mass क्या कहलाता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं किसी परमाणु, आप यहां से देख सकते हैं किसी परमाणु के नाभिक में स्थित proton और न्यूट्रॉनों की संख्या का योग। अगर हम प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्या को अगर हम प्लस कर देंगे, मतलब proton की संख्या हुआ और प्लस neutron की संख्या, यानी दोनों को अगर हम प्लस कर दे रहे हैं तो हमें उस परमाणु का कुल mass मिल जाएगा, ठीक है। द्रव्यमान संख्या को हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। परमाणु द्रव्यमान संख्या का न्यूक्लियॉन संख्या भी कहते हैं। न्यूक्लियॉन संख्या इसलिए कहते हैं क्योंकि क्या होता है कि जो proton रहता है और जो neutron रहता है वो आपका न्यूक्लियॉन में ही प्रेजेंट रहता है, ठीक है, इसलिए हम इसे न्यूक्लियॉन संख्या भी कहते हैं, ठीक है। द्रव्यमान संख्या में परमाणु का द्रव्यमान निर्धारित होता है, ठीक है। अब क्योंकि इलेक्ट्रॉनों का द्रव्यमान क्या होता है, अपेक्षाकृत नगण्य होता है, ठीक है। जो इलेक्ट्रॉनों का जो द्रव्यमान रहता है वो काफी कम होता है, क्योंकि हमें मालूम है कि जो परमाणु का जो द्रव्यमान रहता है वो उसके न्यूक्लियस में समाया हुआ हो रहता है, ठीक है। यहाँ पर उदाहरण देख सकते हैं, जैसे कार्बन की सर्वाधिक प्राप्त समस्थानिक की संख्या बारह है, ठीक है, और इसे सी ट्वेल्व बोलते हैं, ठीक है, और इसका जो एटॉमिक वेट है वो भी आपका ट्वेल्व है, ठीक है। उसके अतिरिक्त अगर आप ऑक्सीजन का देखना चाहें तो ऑक्सीजन का आपका सिक्सटीन है। अगर आप नाइट्रोजन की बात कर रहे हैं तो नाइट्रोजन का आपका फोर्टीन है। सिमिलरली ऐसे जो अन्य एलिमेंट है उनके भी अलग अलग एटॉमिक mass है। आई बस यहाँ से सारी चीजें क्लियर होती जा रही होंगी। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे आइसोटॉप्स। तो आइसोटॉप्स या समस्थानिक क्या कहलाते हैं, सीधी सी बात है, ऐसे एलिमेंट रहेंगे जिनके परमाणु क्रमांक समान रहेंगे और उनके जो परमाणु भार रहेंगे वो डिफरेंट रहेंगे, उन्हें हम आइसोटॉप्स या समस्थानिक कहते हैं। चलिए इसकी डेफिनेशन एक बार देख लेते हैं। तो किसी एक ही तत्व के वे परमाणु जिनका परमाणु क्रमांक समान होता है और लेकिन इनका जो परमाणु भार रहता है वो कैसा होता है, अलग होता है, ऐसे परमाणु को हम समस्थानिक कहते हैं, ठीक है। उदाहरण ले सकते हैं, जैसे कार्बन के तीन समस्थानिक होते हैं जिन्हें कार्बन ट्वेल्व, कार्बन थर्टीन एंड कार्बन फोर्टीन द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। इन समस्थानों के जो परमाणु भार रहते हैं वो बारह, तेरह, चौदह होते हैं, लेकिन इन ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए आपको, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पे अगला जो टॉपिक है हमारा आइसोबार्स है। तो आइसोबार जैसे दिख रहा है समभारिक, समभारिक मतलब इनके भार समान होंगे लेकिन इनके जो स्थान या जो क्रमांक होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होंगे, ठीक है। तो चलिए डेफिनेशन देख लेते हैं ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो आप देख सकते हैं कि अलग अलग पदार्थों या तत्वों के वे परमाणु जिनके परमाणु द्रव्यमान क्या होंगे, समान होंगे, लेकिन इनके जो परमाणु क्रमांक रहेंगे वो डिफरेंट डिफरेंट होंगे, ठीक है। ऐसे परमाणु को हम समभारिक कहते हैं। एग्जाम्पल ले सकते हैं जैसे कार्बन और नाइट्रोजन दोनों का परमाणु भार चालीस होता है लगभग, ठीक है, लेकिन इनके परमाणु का जो क्रमांक रहता है वो क्या होता है, सबका अलग अलग होता है, ठीक है। कार्बन तथा नाइट्रोजन कैसे कहलाते हैं, समभारिक, मतलब इनके जो भार रहते हैं वो लगभग समान होते हैं। आई बस यहाँ से सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। अगर आर्गन की, पोटेशियम की एंड कैल्शियम का, तो इनका जो परमाणु भार रहता है वो समान होता है। कैसे, तो आप देख सकते हैं इनका जो परमाणु क्रमांक रहता है वो डिफरेंट होता है, अठारह, उन्नीस, बीस। अठारह होता है आपका आर्गन का, उन्नीस होता है आपका पोटेशियम का और बीस होता है आपका कैल्शियम का, ठीक है। ये हम परमाणु क्रमांक की बात कर रहे हैं, लेकिन इनके जो भार रहते हैं वो सबके देख सकते हैं आप समान होते हैं, ठीक है। आई बस सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। इसे हम समभारिक कहते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं।
चलिए अब हम बात करते हैं आइसोटोन्स। आइसोटोन्स या सब न्यूट्रॉनिक क्या कहलाते हैं, इसमें क्या होता है तो आप देख सकते हैं कि अलग-अलग पदार्थों के वे परमाणु जिनकी नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या समान है, होती है, लेकिन प्रोटॉनों की संख्या अलग-अलग होती है, ऐसे तत्वों को हम सब न्यूट्रो-, सब न्यूट्रॉनिक कहते हैं। उदाहरण ले सकते हैं जैसे कि S thirty six, fluorine thirty seven है, या आर्गन थर्टी एट है, या पोटेशियम थर्टी नाइन या कैल्शियम फोर्टी, इसे हम सब न्यूट्रॉनिक कहते हैं। इस, इस, इन सभी में क्या होते हैं, बीस आपके neutron उपस्थित रहते हैं। सीधी सी बात है, सम न्यूट्रॉनिक का मतलब होता है जिसमें न्यूट्रॉनों की संख्या समान रहती है, ठीक है। आई बस यहाँ से सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। एक बार इंग्लिश में देख सकते हैं, atoms of different substances with the same numbers of the neutrons in the C in, in their nucleus but are different numbers of the protons are the called atoms of the such element. Example ले सकते हैं, यहाँ पे आप एग्जांपल पहले भी हम क्लियर कर चुके हैं, आई बस आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हम इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देख लेते हैं जो आपकी, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहे हैं, ठीक है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, तो फर्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं कि how many orbits have can following quantum numbers, ठीक है। तो जो क्वांटम नंबर वो एन का मान दिया है तीन, एल का मान दिया है वन और एम का मान दिया है जीरो, ठीक है। एन कहलाता है आपका मुख्य क्वांटम संख्या, एल कहलाता है आपका द्विगुणशील क्वांटम संख्या, एन के एम कहलाता है आपका मैग्नेटिक क्वांटम नंबर्स। तो आपको बताना है कि इसमें कितने ऑर्बिट होंगे, तो सीधी सी बात है इसका आंसर हो जाएगा आपका वन, ठीक है। इसमें कितने ऑर्बिट होंगे आपके, वन ऑर्बिट होगा, ठीक है। जो आपके ऑर्बिट रहते हैं वो सीधी सी बात डिपेंड करते हैं उसके द्विगुणशील क्वांटम नंबर्स पर, ठीक है। सेकंड वाला आप देख सकते हैं कि electron configuration of the outer shell of the element GD with the atomic number of sixty four, इसका एटॉमिक नंबर दिया है सिक्सटी फोर, तो हमें बताना है कि इसका आउटर सेल का कितना हो जाएगा, तो आउटर सेल का आपका होगा four F seven five D one and six S two होगा। आई बस यहाँ से चीजें क्लियर हो रही होंगी। अब यहाँ पे जो हमारा third, third multiple choice question देख सकते हैं कि maximum number of electrons in a subshell can be, तो जो मैक्सिमम नंबर ऑफ electrons रहते हैं सब सेल में वो कितने हो सकते हैं, तो सीधी सी बात है वो आपका आंसर आएगा एल, मतलब फर्स्ट आंसर आने जा रहा है वो क्या है आपका फोर एल प्लस टू रहेगा, ठीक है। अब चलिए हम क्वेश्चन उनको देख लेते हैं कि कौन से क्वेश्चन है। तो फोर क्वेश्चन देख सकते हैं, जो हमारा ओरिएंटेशन रहता है एटॉमिक ऑर्बिट का वो किस पर डिपेंड करता है, तो सीधी सी बात है वो डिपेंड करता है उनके मैग्नेटिक क्वांटम नंबर से, क्योंकि जो ऑर्बिट, अगर हम बात करें फिफ्थ वाला हमारा ऑब्जेक्ट देख सकते हैं, तो a gas X has C P and C V ratio as one point four at N T P normal temperature pressure eleven point two litres of gas X will be contain blanks number of atom. तो इसमें जो आपके atoms रहेंगे वो six point zero two into ten to the power twenty three, जो कि हर एक गैस में प्रेजेंट रहता है, ठीक है। सिक्स, सिक्स वाला आप देख सकते हैं multiple choice question, number of unpaired electron in N two plus, N two plus मतलब नाइट्रोजन की बात कर रहे हैं, तो सीधी सी बात है नाइट्रोजन वन आ जाएगा, बस यहाँ से क्लियर हो गया होगा, यहाँ इसका आंसर हो जाएगा वन, ठीक है।
चलिए जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the excitation energy of the hydrogen atoms from its ground state to its third excited state, तो इसका सीधा सा आपका सीधा twelve point seven five electric volt. अब यहाँ पे एट वाला क्वेश्चन दे सकते हैं, three P, three P orbital has blanks radial nodes, तो इसमें आएगा सीधा सा आंसर आपका वन आ जाएगा। और नाइन वाला और लास्ट क्वेश्चन देख सकते हैं आपके zero point six six K G ball is a moving, जो बॉल है आपकी वो मूव कर रही है जिसकी स्पीड दी, दी गई है hundred metre per second. Find the wavelength, हमें इसकी वेवलेंथ फाइंड करनी है, तो सीधा से बात इसका आंसर होगा one point zero into ten to the power minus. Thank you for watching my video. I wish आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करें, और जो बेल वाला बटन है तो प्लीज़ उसे ज़रूर दबा दें ताकि जैसे ही हमारी कोई नई वीडियो आए तो आप तक जल्दी से पहुंच जाए। ठीक है, आप अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें ताकि वो भी हमारे चैनल के साथ जुड़ सकें। Thank you for watching my video.